तो आज हम पराठा विदाउट चकला बेलन बना रहे हैं। तो उसके लिए हमने जो जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं उसमें है सबसे पहले आटा, और एक पराठे के लिए हम लेंगे तीन चम्मच आटा, ठीक है, तीन से थोड़ा ज़्यादा, तीन चम्मच, ठीक है। फिर हम लेंगे जो चीज़ें उसमें डालेंगे, हम थोड़ा सा पुदीना डालेंगे, पराठे में पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। और फिर हमने उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाली क्योंकि हम पहला पराठा गोभी का बना रहे हैं। फिर थोड़ा हमने इसमें ज़ीरा डाला, थोड़ी सौंफ और किचन किंग मसाला। तो ये सारे मसाले ऑप्शनल हैं, आपको जितना फ्लेवर चाहिए जिस जिस चीज़ का आप डाल सकते हैं। और फिर मिर्च और नमक, ठीक है। और इसमें हम गोभी डालने से पहले थोड़ा सा हम पहले गोभी डाल देते हैं जिसे हमने क्रश किया था। और गोभी पाँच चम्मच और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितनी ज़्यादा सब्जियां होंगी पराठा उतना ही टेस्टी होगा, है ना। तो ये हम कर सकते हैं। और इसे फिर हम पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमें सिर्फ टेक्निक सीखनी है कि हम BINA Chakla Belan के पराठा बना कैसे सकते हैं। तो जो भी इंग्रेडिएंट्स हम इसमें डाल रहे हैं, हम कुछ भी डाल सकते हैं अपनी पसंद के फ्लेवर के लिए। मेन है आटा और एक सब्ज़ी, जिस सब्ज़ी का हम पराठा बना रहे हैं। उसके अलावा उसमें नमक, मिर्च, किचन किंग मसाला, पुदीना, हरा धनिया, हम कुछ भी डालें, ये हम पर है। और पराठा बनाने में वैसे ही इंडियंस बहुत महान हैं। हमारे पराठे बहुत अलग-अलग फ्लेवर के होते हैं, <laughs> अलग-अलग स्पाइसेस के साथ हम इसे बनाते हैं और अच्छा है हम बनाते हैं। इस तरह हम एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनाते हैं सब्ज़ी और आटे का, ठीक है। तो इसके लिए अब हम बहुत सारी सब्ज़ियाँ काम में ले सकते हैं और ये इतना आसान है कि बच्चे भी बना सकते हैं। और इसे हमें थोड़ा सा पतला रखना है इसकी कंसिस्टेंसी, तो इसलिए इसमें हमने पानी डाल दिया। आप देख लें, इसी तरह घोल बनाना है जैसे हम पकोड़े का घोल बनाते हैं, राइट। और अब हम इसे फ्राई पैन पर घी डालने के बाद फैला देंगे। जितना बड़ा हमें बनाना है हम उतना ही घोल डालें। अगर हमें छोटा पराठा बनाना है तो हम कम घोल डालेंगे और उस घोल को धीरे-धीरे ऐसे फैला देंगे। तो देखिए ये बग़ैर बेलन के हमारा पराठा तैयार हो रहा है। धीरे धीरे इसे फ्लिप करेंगे। थोड़ा सा इसको फ्लिप करने में टाइम लगता है क्योंकि हमने इसे पेस्ट से बनाया है, पानी सूखने में टाइम लगेगा गाइस। और जब ये हो जाएगा तो इसे दबा दबा कर सेकना है। टेक्निक इसकी यही है कि जब फ्राई पैन पे हम इसे डाल देंगे तो इसे प्रेस कर कर के हमें इसे सेकना है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए।
और फिर ये तैयार हो जाएगा। अब एक और मैं बता देती हूँ आपको, वो है पालक का पराठा। उसे भी हम जल्दी जल्दी बना देंगे। वैसे ही हम तीन चम्मच, साढ़े तीन चम्मच आटा लेंगे और इसमें वही मसाले, किचन किंग और पुदीना डाला है, आप कुछ और भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पालक जो काट के रखा हुआ है धोकर, पालक आयरन का सोर्स है मेन, पालक की पूड़ी, पालक का पराठा बच्चों को मिले तो इस तरह हम उनके आयरन को कवर कर सकते हैं, उन्हें दे सकते हैं। यूँ नॉर्मल डाइट में अगर आयरन नहीं मिलता तो पालक की रोटी अगर हम उन्हें खिलाएंगे, पालक का पराठा, तो वो खुशी खुशी खा सकते हैं। और इसे हम, इसका टेस्ट तो हम डेवलप कर सकते हैं अपने बच्चों के टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये तो मैंने पालक का बनाया, अभी हमने गोभी का बनाया था। इसी तरह हम चुकंदर का बना सकते हैं। चुकंदर तो मेन सोर्स है हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए, तो उन्हें लगेगा लाल पराठा बनाया है, उसे और एनहेंस कर सकते हैं अलग अलग मसाले डाल के, कोई भी सब्ज़ी। इसी तरह आलू कस के आलू का पराठा हो जाएगा। आलू को बॉईल करने की भी झंझट नहीं, मैश करने की झंझट नहीं, आपने आलू कसे और इसी तरह आटे के पेस्ट में आलू को मिला दिया और जो मसाले हमें चाहिए, हरा धनिया, पुदीना, नमक, मिर्च, ज़ीरा, सब कुछ मिला दिया। तो फ़िलहाल ये हमारे पालक का बैटर तैयार हो गया है। इसे हमने और पानी डाल के पतला कर लिया है और इसे, इस पेस्ट को कोई भी बना सकता है, बच्चे भी बना सकते हैं, बहुत आसान है। तो यूँ तो हमने बहुत पराठे बनाए ही हैं, तो एक बार मुझे लगता है कि हमें ये टेक्निक भी अडॉप्ट करनी चाहिए। सेम फ्राई पैन पे फैला दिया, सेक लिया और ये देखिए पालक का पराठा बिल्कुल पालक की पूड़ी जैसे हम बेलन से बनाते हैं वैसी ही है। और लास्ट गार्लिक के साथ मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया है जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ, क्योंकि लहसुन बहुत फ़ायदेमंद है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बीपी में भी सहायक होता है। तो लहसुन को खाने का एक अलग फ्लेवर आ सकता है ना, कच्चा अगर नहीं खाएं तो। तो ये है लहसुन का पराठा। जैसे हमने गार्लिक ब्रेड, गार्लिक नान खाई है, अब हम गार्लिक पराठा खाएंगे, राइट। <laughs> इसके लिए वही हमने आटा लिया है तीन चम्मच, अभी मैं हरा धनिया डाल रही हूँ और मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक वो भी हमारे टेस्ट के मुताबिक, और ये लहसुन जो है इसे हम फ्राई पैन पर फ्राई करेंगे। उससे पहले हम ये जो हमने लहसुन के पराठे के लिए आटे का घोल बनाना है उसमें सब चीज़ें डाल दी हैं, किचन किंग मसाला डाल दिया, गरम मसाला डाल दें तो क्या बात है। तो वही हम पानी मिलाएंगे, पेस्ट बनाएंगे, पराठे का पेस्ट, इमेजिन। <laughs> और ये हमारे पराठे का पेस्ट तैयार है। और जितनी देर आपको ये देखने में लग रही है बस उतनी देर आपको बनाने में लगेगी, बताएं आप, एक मिनट भी नहीं लगेगा पूरा, एक मिनट से कम वक्त में भी आप बना लेंगे, बस उसके सेकने पर है। अब देखिए हमने पहले गार्लिक डाल दिया, घी डाल के, ये जब रोस्ट होगा तो इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर। और फिर इसके ऊपर हम ये अपना आटे का बैटर डाल दें तो ये हमारा गार्लिक पराठा तैयार हो जाएगा।
अरोमा से भरपूर, खुशबूदार, बहुत ही बढ़िया। वैसे ही सेकना है। आटे का घोल अगर पतला है तो सीखने में थोड़ा टाइम लगेगा। सिम पर सेकें आप धीरे धीरे इसे फ्लिप करने की कोशिश करें। शुरू में करेंगे तो टूट जाएगा, क्योंकि गीला होगा ना तो फ्लिप नहीं होगा। और ये आज हमारे तीन तरह की पूड़ियाँ, पहला हरा धनिए का, फिर ये हो गया गोभी का, और लास्ट में हमने लहसुन का बनाया था। और आइडियली इन तीनों पराठों को या किसी भी पराठे को दही के साथ खाया जाता है तो हम खाएँ इसे, टेस्ट करें। एक मैं और आपको बताती हूँ जो मैंने अपनी बेटी के हाथ से ही बनाया था, ठीक है। वही आटा लिया, आटे का घोल लिया और इसमें मैंने अंडा डाला था। तो इस तरह अंडा जो प्रोटीन का सोर्स है बच्चों के लिए बेहद ज़रूरी है, तो हम इसे अंडे के साथ बना सकते हैं। और इसका जो, इसमें थोड़ी शुगर भी जाएगी, फिर नमक भी। तो ये अंडा पराठा जो बनेगा ना, इसका जो फ्लेवर और खुशबू आती है वो बेकिंग वाली, बच्चों को ज़रूर ही भाएगा ये। और इस तरह वो अंडा खाने में नखरे नहीं करेंगे। खाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं खाते तो ये एक तरीका है उनको अंडा खिलाने का, उनकी डेली डाइट को एनहेंस करने का कि ठीक है प्रोटीन भी जाएगा, आयरन भी और सभी कुछ, और एक हेल्दी डाइट, हेल्दी ब्रेकफास्ट उनका हो जाएगा। इसे अलग अलग शेप दे सकते हैं अंडे पराठे को आप। ये तो रेगुलर ऐसे ही मैंने बता दिया और उसी के हाथ से बनवाया है ताकि उसे खुद को शौक़ आएगा और अपना काम खुद कर पाएगी। तो आप भी बच्चों को कहें कि वो बनाएं और वो बनाएंगे तो अच्छा है, उन्हें खाने का शौक़ भी होगा और ख़ुद कुछ क्रिएटिविटी भी कर पाएंगे, उसका वैल्यू कर पाएंगे, क्योंकि वो उसे खुद बनाएंगे तो जज करेंगे मैंने कैसा बनाया, क्या है, फील करेंगे। और फील करते हुए खाना मतलब खाने के रूल को पूरा फॉलो करना, राइट। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये paratha विदाउट chakla बेलन हम सभी इसे ट्राई करने वाले हैं, राइट। Thank you.